Good morning students. So today we are going to discuss the topic that is the center of mass of a thin uniform rod. But ये टॉपिक डिस्कस करने से पहले हम दो इंपॉर्टेंट टर्म्स को डिस्कस करेंगे that is the linear mass density denoted by lambda and the second one is the area mass density denoted by the sigma. Clear? तो लीनियर मास डेंसिटी का क्या मतलब है? जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास एक वायर है जिसकी लेंथ आप कंसीडर कर रहे हो, लेकिन उसकी जो ब्रेड्थ है वो हम नेग्लिजिबल कंसीडर कर रहे हैं। तो जब आप एक वायर जैसे आप ये कंसीडर कर रहे हो तो इसकी लेंथ भी है और साथ में इसकी थिकनेस भी है। तो ये आप ये केस नहीं करोगे, इसमें इसकी जगह आप एक बारीक सी थिन सी वायर कंसीडर करोगे जिसकी सिर्फ लेंथ कंसीडर करोगे और जो उसकी थिकनेस है, मोटाई जो है, वो आप नेग्लिजिबल कंसीडर करोगे। क्लियर? तो आपने एक थिन रॉड ली है या वायर ली है जिसकी लेंथ एल है। मास डेंसिटी या मास डिस्ट्रीब्यूशन का क्या मतलब होता है कि जब भी आप मास की डिस्ट्रीब्यूशन करते हो तो मास आप कहाँ कहाँ डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक वायर है, क्लियर, उस वायर के ऊपर जब आप मास की डिस्ट्रीब्यूशन करोगे, जैसे आपके पास थिन सी वायर है, इसी को कंसीडर कर लो, इसकी थिकनेस को आप नेग्लिजिबल कंसीडर करो, इसके ऊपर जो आपने मास को बांटा हुआ है इसको हम बोलते हैं लीनियर मास डिस्ट्रीब्यूशन या लीनियर मास डेंसिटी। ठीक है, whenever the mass is distributed over the length, length में जब भी आप मास को बांटोगे तो वो आपके पास लीनियर मास डेंसिटी आएगा। क्लियर? अब फॉर एग्जांपल आपके पास शीट है, जैसे ये शीट ली मैंने, इसका लेंथ भी और साथ में इसकी ब्रेड्थ भी है। तो जब आप इस शीट की बात करोगे तो इसमें जो है, जैसे यही शीट पड़ी है, इसकी लेंथ और ब्रेड्थ दोनों है, मींस आप इस शीट का लेंथ नहीं कंसीडर करोगे, इस शीट का एरिया आएगा। जब भी आप मास को एरिया में डिस्ट्रीब्यूट करते हो, फॉर एग्जांपल यहाँ पे इस शीट पे जो शीट का पूरा मास है वो उसके एरिया में डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो आप उसको बोलोगे एरिया मास डेंसिटी या एरिया मास डिस्ट्रीब्यूशन। तो इलेवेंथ में मेरे पास दो मेन टॉपिक्स आते हैं, लीनियर मास डेंसिटी जब आप लेंथ में मास को बांटोगे, एरिया मास डेंसिटी जब आप एरिया में डिस्ट्रीब्यूट करोगे, और ट्वेल्थ में आपके पास एक और चीज़ आती है जिसको हम बोलते हैं वॉल्यूम मास डेंसिटी। वॉल्यूम मतलब लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट, तीनों चीज़ों में जब मास की डिस्ट्रीब्यूशन होगी then it is known as volume mass density. अब ये करने से पहले अब सबसे पहले हम बात करते हैं इसमें जो डिस्ट्रीब्यूशन होती है मास की वो यूनिफॉर्म होती है। अब यूनिफॉर्म का क्या मतलब है, जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास हंड्रेड रुपीज़ है, मैं आपको एक रैंडम से एग्जांपल दे रही हूँ, आपके पास एक हंड्रेड रुपीज़ है और आपने उस हंड्रेड रुपीज़ को, जैसे यहाँ पे मेरे पास क्या मास है, क्लियर, और आपने मास को डिस्ट्रीब्यूट करना है, किस में डिस्ट्रीब्यूट करना है, लेंथ में। वैसे ही मैं आपको एक रैंडम से एग्जांपल दे रही हूँ, आपके पास हंड्रेड रुपीज़ है और फाइव स्टूडेंट्स है। Now you want to distribute that hundred rupees among these five students. आप इन पांच बच्चों को हंड्रेड रुपीज़ डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हो, लेकिन वो डिस्ट्रीब्यूशन ऐसी होनी चाहिए कि वो यूनिफॉर्मली बटे, हर एक बच्चे के पास सेम अमाउंट में पैसे आए।
क्लियर? तो आप वो कैसे करोगे? बहुत सिंपल है कि जिस चीज़ को आप बांटना चाहते हो, यानी कि रुपीज़ को जिसको आपने बांटना है उसको आपने लिया और जिस, जिस, जिस भी बच्चे को या जितने भी बच्चों को आप उसको बांटना चाहते हो उसको उसके साथ डिवाइड कर दिया। यानी कि ऊपर वो नंबर आया जिसको आप डिवाइड करना चाहते हो, नीचे वो नंबर आया जिसमें डिस्ट्रीब्यूशन आप करना चाहते हो। तो ऊपर मैं रुपीज़ की डिस्ट्रीब्यूशन करना चाहती हूँ, नीचे बच्चों को देना चाहती हूँ। तो हंड्रेड बाय फाइव आया तो मेरे पास क्या रुपीज़ आएंगे? ट्वेंटी रुपीज़ ईच, मतलब हर एक बच्चे के पास ट्वेंटी रुपीज़ आ जाएगा। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है? Uniform. It is known as uniform distribution of rupees, जब आप पैसे यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट करते हो। क्लियर? तो यहाँ पे मेरे पास फाइव स्टूडेंट्स मैंने बना दिए और फाइव स्टूडेंट्स के केस में हर एक के बच्चे के पास ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ आ गया। तो आप इसको बोलोगे यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रुपीज़ है। क्लियर? अब जब मैं आपको टॉपिक करवा रही हूँ उसमें मैं बोल रही हूँ यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास। आपने मास को बांटना है, कैसे बांटना है? लेंथ में बांटोगे, एरिया में बांटोगे या वॉल्यूम में बांटोगे, लेकिन वो इस तरीके से पढ़ना चाहिए कि वो यूनिफॉर्म होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने देखा जब टोटल रुपीज़ की आपने बात की, total rupees upon total number of students, then it is equal to twenty, twenty आया। अब आप एक बच्चे की बात करो, जब आप एक बच्चे की बात करोगे तो मैंने क्या रखा है ऊपर, हमें रुपीज़ है जिसको बांटना हो, नीचे क्या है मेरे पास स्टूडेंट है। तो जब आप यहाँ पे टोटल की बात हो रही है तो जब आप पूरे की बात कर रहे हो टोटल की, तब भी आपके पास ट्वेंटी रुपीज़ आ रहे हैं। अब मैं सिंगल की बात करूँगी तो सिंगल ऊपर रुपीज़ आना चाहिए, तो एक बच्चे के पास रुपीज़ कितने हैं ट्वेंटी, और नीचे स्टूडेंट आना चाहिए। किस में बांटा है आपने? एक बच्चे में बांटा है, तो आपके पास आया ट्वेंटी अपॉन वन, तो ट्वेंटी अपॉन वन भी तो ट्वेंटी आया। मीन्स जो टोटल की वैल्यू है हंड्रेड बाय फाइव, जो टोटल में आपने डिस्ट्रीब्यूशन की है वो भी ट्वेंटी आ रहा है। जब आप एक बच्चे की बात कर रहे हो तो भी ट्वेंटी आ रहा है। अब आप तीन बच्चों की बात कर लो तो तीन बच्चों में कितना है twenty plus twenty plus twenty, वो सिक्सटी रुपीज़ बटा है। और किस में बांट रहे हैं आप? तीन बच्चों में बांट रहे हैं, तो ये भी आंसर आपके पास ट्वेंटी आया। क्लियर? अब आप चार की बात करो तो चार में एट्टी अपॉन फोर आएगा, अगेन आंसर is twenty. तो जब आप यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन करते हो तो ध्यान रखेंगे आप, whenever the distribution is uniform, तो आप टोटल की बात करो तो भी ट्वेंटी आ रहा है, एक सेगमेंट की या इंडिविजुअल की बात करो तो भी ट्वेंटी आएगा। मतलब ये ratio mass upon sorry, uh, rupees upon student की रेशियो is always remain, क्या चीज़ आएगी? कांस्टेंट आएगी, हमेशा कांस्टेंट रह रही है। लेकिन ये सिर्फ तभी होगा जब आपकी डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म होगी। अब आप एक बच्चे को ट्वेंटी दे रहे हो, एक को थर्टी दे रहे हो, एक को फिफ्टी दे रहे हो, तो थोड़े ना यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन है, तो रेशियो आपके पास ट्वेंटी आएगी टोटल करोगे। लेकिन जब आप एक की बात करोगे तो ट्वेंटी आएगी, दो की बात करोगे तो एक के पास ट्वेंटी, एक के पास थर्टी है, तो फिफ्टी अपॉन टू, तो आपके पास ट्वेंटी फाइव आएगा। यानी कि जो आपकी रेशियो है वो वेरी कर जाएगी। रेशियो जो है that will always remain constant whenever the distribution is uniform. तो आप ध्यान से देखो, टोटल के केस में भी ट्वेंटी आया और इंडिविजुअल एक सेगमेंट की बात की तो भी ट्वेंटी आया। तो टोटल के केस में भी कांस्टेंट नंबर आ रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी और इंडिविजुअल के केस में भी ट्वेंटी आ रहा है।
अब यही बात कर लो, इसको यहाँ पे अप्लाई कर लो। मेरे पास एक वायर है जिसकी लेंथ एल है, उस पर आपने एम मास को डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो वैसे सेम चीज़ आपके पास हंड्रेड रुपीज़ थे और आपके पास फाइव स्टूडेंट्स थे तो हंड्रेड रुपीज़ को आपने फाइव स्टूडेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट करना था। क्लियर? तो ऊपर क्या चीज़ आई थी, जिसको आपने डिस्ट्रीब्यूट करना था वो नंबर ऊपर आया था, जिसमें डिस्ट्रीब्यूशन होनी थी वो नंबर नीचे आया था। तो यहाँ पे आपके पास क्या डिस्ट्रीब्यूट करोगे आप, मास को डिस्ट्रीब्यूट करना है ओवर the length. तो जिसको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं वो नंबर ऊपर आता है और जिस पे डिस्ट्रीब्यूशन होती है वो नंबर नीचे आता है। तो मेरे पास आएगा जिस चीज़ को बांटना है आपने मास को बांटना है ओवर the length, तो मास अपॉन लेंथ, तो mass per unit length is known as linear mass density. तो इस पूरे टोटल वायर की जब आप बात करो, देखो टोटल बच्चे की बात ट्वेंटी आई थी ना, तो पूरे वायर की बात करोगे तो एम बाय एल आएगा। क्लियर? वैसे अगर मैं इसकी बात करूँ तो मैंने आपको बताया पूरी वायर है, तो वो पूरी वायर कैसे बनी है, छोटे छोटे सेगमेंट से मिलके बनी है जिसकी लेंथ डी एल है। ठीक है, तो जब आप इस पूरे वायर की बात करोगे तो ये पूरी वायर छोटे छोटे हिस्सों से मिलके बनी है जिसकी लेंथ डी एल है। क्लियर? अब इनकी लेंथ जो है वो डी एल है, लेंथ जो है इसके पास डी एल है। तो जब आप बात करोगे इस छोटे से सेगमेंट की, जैसे यहाँ पे था टोटल की बात तो ट्वेंटी थी, लेकिन एक की बात की थी तो भी ट्वेंटी आया था। सिमिलरली ये पूरा जो लेंथ है ये छोटे छोटे हिस्से यानी कि डी एल डी एल से मिलके बना है। तो जब आप पूरे की बात करोगे तो एम बाय एल लैम्डा आएगा, यानी कि देखो ट्वेंटी नंबर आ रहा है। वैसे जब आप छोटे से सेगमेंट की बात करोगे तो देखो पूरे का मास एम है, लेकिन छोटे से सेगमेंट का मास स्मॉल जो मास होगा उसको डी एम से रिप्रेजेंट करेंगे, जो लेंथ डी एल है। अगर आप इस छोटे से सेगमेंट की लीनियर मास डेंसिटी निकालेंगे तो यहाँ लिखेंगे हम ये the linear mass density of the small segment. तो स्मॉल सेगमेंट की देखो मास अपॉन लेंथ आता है, स्मॉल सेगमेंट की मास डी एम है, लेंथ डी एल है, तो D M by D L it is also lambda, क्योंकि पूरे की भी वैल्यू ट्वेंटी आ रही है यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन में और सिंगल की भी ट्वेंटी ही आ रही है। सिमिलरली पूरे वायर की जब आप लीनियर मास डेंसिटी निकालोगे तो वो लैम्डा आएगी, जब छोटे से सेगमेंट की बात करोगे वो भी क्या आएगी, लैम्डा। तो ये कांस्टेंट रहता है क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म है। तो linear mass distribution is defined as the mass per unit length, mass का यूनिट किलोग्राम और लेंथ का मीटर। क्लियर? नेक्स्ट आता है एरिया। तो जब आपके पास एक शीट है जैसे ये है जिसकी लेंथ और ब्रेड्थ है, इसमें आपने मास को डिस्ट्रीब्यूट करना है, then we call it as a area mass distribution और area mass density, density denoted by sigma. Suppose this is the sheet having a mass M and the area of the sheet is A. So यहाँ पे जो डिस्ट्रीब्यूशन है आप ध्यान रखेंगे, जब भी आप एक वायर में जिसकी नेग्लिजिबल थिकनेस है उसमें जब आप डिस्ट्रीब्यूशन करोगे तो वो लीनियर आएगी, लेंथ में जब मास जाएगा। और जब आप इसकी बात करोगे तो सिग्मा है, तो यहाँ पे मास किसमें डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, एरिया में, तो ये बनेगा it is defined as the mass per unit area. Clear? अब इसके छोटे से सेगमेंट की बात करो तो छोटे से सेगमेंट का मास डी एम आएगा, छोटे से सेगमेंट का एरिया डी ए आएगा। तो अगर आप लिखोगे area mass density of स्मॉल सेगमेंट, तो वो भी क्या बनेगा, सिग्मा, क्योंकि कांस्टेंट ही है, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है, तो ये आएगा मास अपॉन एरिया, तो छोटे से सेगमेंट का क्या बनेगा, D M upon D A. Clear? तो किलोग्राम एरिया का मीटर, तो किलोग्राम मीटर इनवर्स स्क्वायर आ जाएगा। क्लियर? जैसे फॉर एग्जांपल एक प्लास्टिक की बॉल है, तो प्लास्टिक की जो बॉल है उसमें जो आपने मास की डिस्ट्रीब्यूशन की है वो उसके सरफेस पे की है, अंदर तो खाली है वो, तो वो कौन सी डिस्ट्रीब्यूशन है, वो भी आपकी एरिया मास डिस्ट्रीब्यूशन है, क्योंकि वहाँ पे मास उसके सरफेस में बटा है। ठीक है, लेकिन अगर प्लास्टिक की बॉल को मैं रिप्लेस करके रबड़ की बॉल ले लूँगी, ठीक है, तो रबड़ की बॉल के अंदर से पूरी फील्ड है, भरी खाली तो नहीं है, तो वहाँ पे जो उस रबड़ की बॉल का जो एंटायर मास है वो उसके पूरे वॉल्यूम में डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, तो वो जो मेरे पास आएगा वो डिस्ट्रीब्यूशन आएगी वॉल्यूम मास डिस्ट्रीब्यूशन। वो मैं अभी करवा नहीं रही हूँ क्योंकि वो ट्वेल्थ का टॉपिक है आपका। क्लियर? तो जब whenever the mass is distributed over the area, for example in case of plastic ball, तो वो डिस्ट्रीब्यूशन आएगी आपकी एरिया और सरफेस मास डिस्ट्रीब्यूशन। और जब आप उसको हटा के वॉल्यूम लोगे, यानी कि रबड़ की बॉल लोगे, तो रबड़ की बॉल पे जो डिस्ट्रीब्यूशन आएगी that is the volume mass distribution, जो अभी मैं करवा नहीं रही हूँ, लेकिन उसको रो से रिप्रेजेंट करते हैं और वो आएगा मास अपॉन वॉल्यूम और यूनिट बनेगा kilogram metre inverse cube. Clear? ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब नेक्स्ट टॉपिक आता है आपके पास centre of mass of a thin uniform rod. अब थिन लिखा है यहाँ पे और इसमें रोड बोल रहे हैं, तो हमने बारीक सी थिन सी वायर लेनी है जिसकी लेंथ कंसीडर हम करेंगे एल, मास उसका एम है, लेकिन उसकी जो थिकनेस है वो नेग्लिजिबल कंसीडर करोगे और वो एक्स एक्सिस पे रखी है, तो आपने उसका सेंटर ऑफ मास निकालना है। क्लियर? अब आपको मैंने बोला है centre of mass, whenever we are trying to calculate the centre of mass then we have to apply the formula. तो मेरे पास दो फॉर्मूले हैं, R C M which is equal to M one R one plus M two R two plus so on upon M one plus M two, और दूसरा मैंने अभी आपको करवाया है जिसके अकॉर्डिंग आपका फॉर्मूला क्या बनता है, वन अपॉन एम, ठीक है, जो आपको फॉर्मूला मैंने डिस्कस किया है क्लास में, तो वो उसका मेरे पास फॉर्मूला ये बनता है one upon M R C M जो होता है डी एम इंटू are आता है। क्लियर? अब यहाँ मैंने एक्स क्यों लिया, अब देखो इसमें मैंने फर्स्ट वाला फॉर्मूला क्यों नहीं अप्लाई किया, क्योंकि जो भी आप सिस्टम कंसीडर करते हो उसमें आप देखोगे कि वो किस चीज़ से मिलके बनी है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने हैं। अब ये वायर है, जैसे ये पूरी वायर है, ये छोटे छोटे सेगमेंट से मिलके बनी है, लेकिन क्या आप बता सकते हो इस वायर में कितने नंबर ऑफ सेगमेंट्स है? We don't know the number of segments which constitute this wire. तो मुझे नंबर ऑफ सेगमेंट नहीं पता, लेकिन मुझे इतना पता है कि छोटे छोटे सेगमेंट से मिलके बनी है और आप छोटे छोटे हिस्से जब जोड़ोगे तो इसकी पूरी लेंथ बनेगी। क्लियर? तो इस छोटे से सेगमेंट की लेंथ को मैं डी एक्स कंसीडर कर रही हूँ, ठीक है, छोटे से सेगमेंट का मास मैं डी एम कंसीडर कर रही हूँ, तो इस छोटे छोटे हिस्से को जोड़ोगे तो पूरी वायर बनेगी। क्लियर? तो यहाँ पे जो फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे, ये formula M one R one वाला यूज़ नहीं होगा, क्योंकि मुझे नहीं पता नंबर ऑफ सेगमेंट्स कितने हैं इसमें। क्लियर? तो नंबर ऑफ सेगमेंट्स अगर मेरे पास क्लियर नहीं है तो मेरे पास दूसरा फॉर्मूला लगता है जो मैंने आपको क्लास में ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, वन बाय एम वाला। अब वहाँ पे मैंने एक्स सी एम क्यों यूज़ किया, आर सी एम क्यों नहीं यूज़ किया, क्योंकि ये वायर जो है इसकी सिर्फ लेंथ ही है और आप उसको एक्स एक्सिस में रख रहे हो। अगर वो एक्स एक्सिस में आप रख रहे हो तो उसका सेंटर ऑफ मास भी तो एक्स एक्सिस में ही आएगा। जब ये वायर वाई एक्सिस में नहीं है, जेड में नहीं रखी है आपने, सिर्फ पतली सी वायर है और एक्स एक्सिस में रखी है, तो सेंटर ऑफ मास भी तो एक्स एक्सिस में आएगा। यानी कि सेंटर ऑफ मास का वाई कोऑर्डिनेट और जेड कोऑर्डिनेट जो है, जिसको हम वाई सी एम और जेड सी एम बोलते हैं, वो ज़ीरो आएगा। सिर्फ कौन सा कोऑर्डिनेट आएगा, एक्स सी एम। तो एक्स सी एम का फॉर्मूला होता है one by M integration of D M into X, where D M is the mass of the small segment as X is the position vector of that small segment. इस छोटे से सेगमेंट का पोजीशन होती है। क्लियर? तो मैंने अब मुझे ये चीज़ निकालनी है, तो वा-, मास तो मुझे पता है वायर का टोटल, अब छोटे से सेगमेंट का मास निकालना है डी एम, और उस छोटे से सेगमेंट का पोजीशन बतानी है कि ओरिजिन से कितनी है, ये पोजीशन वेक्टर है ये, ठीक है। It is the position vector of D M, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस मैंने एक्स कंसीडर कर लिया छोटे से सेगमेंट का। तो सबसे पहले हम डी एम पे फोकस करेंगे। तो डी एम को निकालने के लिए क्या करेंगे, ये मैंने बता दिया आपको, वाई सी एम और जेड सी एम कोऑर्डिनेट जो है पोजीशन वेक्टर के ज़ीरो होंगे। पूरी वायर की आप लीनियर मास, क्योंकि लेंथ में डिस्ट्रीब्यूट है मास, तो आपके पास फार्मूला लीनियर मास डेंसिटी का बनेगा। पूरी रॉड की जब आप बात करोगे तो lambda is equal to mass upon length बनेगा, total mass upon total length. और एक छोटे से सेगमेंट की बात करनी है हमने, तो छोटे से सेगमेंट का मास चाहिए मुझे, तो मैंने छोटे से सेगमेंट की लीनियर मास डेंसिटी निकालनी है। तो लीनियर मास डेंसिटी ये पूरा लिखेंगे आप ऑफ स्मॉल सेगमेंट, तो वो भी सेम ही है क्योंकि यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन है, तो लैम्डा और लैम्डा सेम रहेगा। एम की जगह क्या आएगा, डी एम, और उसकी लेंथ मास अपॉन लेंथ है, तो मास अपॉन लेंथ आ जाएगा D X, D M upon D X. Clear? यहाँ से D M is equal to lambda into D X आ जाएगा, लैम्डा इंटू डी एक्स, ठीक है। Now D M as it is रहा, फ्रॉम इक्वेशन नंबर दिस, यहाँ से मैंने लैम्डा की वैल्यू पुट की है, तो मेरे पास डी एम आ गया, where M is the mass, L is the length of the rod, ये आ गया। Now the position vector आपने जो निकालना है सेंटर ऑफ मास का, वो एक्स सी एम का फॉर्मूला लगा, one by M integration of D M into X, where one upon M as it is रहेगा, इंटीग्रेशन ऑफ डी एम, तो डी एम की वैल्यू आप ये पुट करेंगे और एक्स की जगह क्या आएगा, उस छोटे से सेगमेंट का ओरिजिन से डिस्टेंस, तो छोटे से सेगमेंट का ओरिजिन से डिस्टेंस कितना है, वो एक्स ही रहेगा।
क्लियर? अब लोअर लिमिट और अपर लिमिट हमने लगानी है, तो हम यहाँ से चलेंगे वायर की, ठीक है। जब यहाँ से चलेंगे तो छोटा सा सेगमेंट आप अभी तक जोड़ा नहीं है आपने, तो यहाँ पे उसकी लेंथ ज़ीरो है। फिर छोटे से सेगमेंट जोड़ोगे तो थोड़ी सी लेंथ उसकी बढ़ जाएगी, और सेगमेंट जोड़ोगे तो और लेंथ बढ़ेगी। ऐसे आप छोटे छोटे सेगमेंट जोड़ते जाओगे तो उस वायर की पूरी लेंथ बनती जाएगी। तो आप कहाँ से चल रहे हैं, ज़ीरो से चल रहे हैं। स्मॉल सेगमेंट जब जुड़ते जा रहे हैं तो उसकी लेंथ इंक्रीज़ होती जा रही है। तो इंटीग्रेशन जो है वो ज़ीरो से लेके over the length of the wire आएगी, तो ज़ीरो से लेके लेंथ तक आएगा। क्लियर? तो मैंने यहाँ पे वैल्यूज़ डाल दी, M by L D X, position vector X आ जाएगा ज़ीरो से लेके L, M by L constant term है उसको बाहर निकाल दिया, डी एक्स इंटू एक्स। अब ये डी एक्स स्क्वायर नहीं बनेगा, ये टर्म है और ये इंटीग्रेशन के साथ डी एक्स लगाना पड़ता है। इस एक्स को मैंने पहले लिख दिया तो एक्स इंटू डी एक्स आ जाएगा, इस एम के साथ ये एम कैंसिल आउट हो जाएगा। नाउ आपको इंटीग्रेट करना है एक्स डी एक्स को, तो जब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो x square by two, upper limit lower limit right side को शिफ्ट हो जाएगी। Now put the value of upper limit, x में अपर लिमिट आएगी तो L square by two minus x में lower limit zero square by two, तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ से एल स्क्वायर बाई टू है, इस एक एल के साथ एक एल कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा एल बाई टू, यानी कि एक्स सी एम की value I L by two. X C M is equal to L by two का क्या मतलब है कि जो आपने कोऑर्डिनेट लिया है ऐसे करके, जिस पे आपने वो रॉड रखी है या पतली सी वायर रखी है जिसकी लेंथ एल है, क्लियर, उस लेंथ का, उस वायर का जो सेंटर ऑफ मास है एक्स सी एम, वो कहाँ लाई कर रहा है, पूरे वायर की लेंथ एल है, तो उसका सेंटर ऑफ मास कहाँ लाई कर रहा है, ओरिजिन से लेते हैं ना हम, एक्स सी एम की वैल्यू क्या होती है, ओरिजिन से होती है, तो उसका जो सेंटर ऑफ मास है वो एल बाई टू पे यहाँ लाई कर रहा है एक्स सी एम, ठीक है, that is your result.